ओम श्यान्ती, 20 अक्तुबर 2024 के अव्यक्त महवाक्य, पहले एक नजर मुरली के मुख्य पोइंट्स पर, आज बाप दादा ने बताया, हर एक ब्राह्मन बच्चे के मस्तक पर भाग्य की यह तीन लकीरें चमक रही हैं, एक लकीर है प्रभु पालना की, दूसरी लकीर है स्र प्रेष्ट मत की लकीर, यह परमात्म पालना का भाग्य सिवाए आप ब्राह्मन बच्चों के और किसी को प्राप्त नहीं होता, इस पालना से ही तुम पूजनिय बनते हो, देखो आप ब्राह्मन बच्चों का होलियस्ट बनना कितना सर्व से न्यारा और प्यारा हैं, पू जो की अभी आपकी आत्मा भी पवित्र बन रही हैं, और फिर वहां आपको शरीर भी पवित्र, प्रकृती भी सतोप्रधान, पवित्र मिलेगी। बाबा नहीं कहा, ऐसा अपना भविश्य रूप सामने आता है ना, ऐसा तो नहीं सोचते कि पता नहीं बनेंगे या नहीं कोई शक्त तो नहीं है ना, जब राज योगी बने हो, तो राज्य अधिकारी भी बनेंगे ही बनेंगे। इसलिए बार बार अपने स्वीट राज्य की और स्वीट होम की स्मृती स्पष्ट आने चाहिए। लास्ट में बाबा ने कहा, समय प्रमान अब पुरुशार्थ मे जरा भी अलबेलापन वा आलस्य ना हो, ये कभी नहीं कहना चाहिए कि हो जाएगा, कर लेंगे। और किसी बात में ये भी नहीं सोचना कि इतना तो चलता है, कौन देखता है। सदा बुद्धी में रहे, अब हमें पास्विद ओनर बन, बाप के साथ घर जाना है। और फि सुनते हैं महबाक्यों को विस्तार से। मुरली का सार, मीठे बच्चे, इस वर्ष को निर्मान, निर्मल वर्ष और व्यर्थ से मुक्त होने का मुक्ती वर्ष मनाओ। आज बाप दादा, अपने चारों और के बच्चों के मस्तक में चमकती हुई तीन लकीरें देख रहे ह एक लकीर है प्रभू पालना की, दूसरी लकीर है स्रेष्ट पढ़ाई की, और तीसरी लकीर है स्रेष्ट मत्त की, तीनो ही लकीरें चमक रही हैं, यह तीनो लकीर सर्व के भाग्ये की लकीरें हैं, आप सभी भी अपनी तीनो लकीरें देख रहे होना, प्रभू पालना का भाग्ये सिवाय आप ब्रह्मन आत्माओं के और किसी को भी प्राप्त नहीं होता है। परमात्म पालना जिस पालना से कितने स्रेश्ट पूजनिय बन जाते हो। कभी स्वपन में भी ऐसा सोचा था, कि मुझ आत्मा को परमात्म पढ़ाई का अधिकार प्राप्त होना है, लेकिन अभी साकार में अनुभव कर रहे हो, सुयम सत्त गुरु अमरित वेले से रात तक हर कर्म की स्रेष्ट मत दे, कर्म बंधन के परिवर्तन में कर्म संबंध में आने की श्रीमत देने के निमित बनाएंगे, यह स्वपन में भी नहीं था, लेकिन अभी अनुभव से कहते हो, हमारा हर कर्म श्रीमत पर चल रहा है, ऐसा अनुभव है, ऐसा स्रेष्ट भाग्ये हर बच्चे का बाप दादा भी देख देख हर्शित होते हैं, वहां मेरे स् बच्चे वहां, आज अमरित वेले से बच्चों के दो संकल्पों से याद बाप दादा के पास पहुँची, एक तो कई बच्चों को अपनी अकाउंट देने की याद थी, दूसरी बाप के संग के रंग की होली याद थी, तो सभी होली मनाने आए हो ना, ब्राह्मनों की भ देख रहे थे, ब्राह्मन बच्चों का होलीएस्ट बनना कितना सर्व से न्यारा और प्यारा है, वैसे दूपर के आदी की महानात्माएं और समय प्रती समय आए हुए धर्म पिताएं भी पवित्र होली बने हैं, लेकिन आपकी पवित्रता सबसे स्रेष्ठ भी हैं, न्या आत्म भी पवित्र, शरीर भी पवित्र, प्रकृती भी सतोप्रधान पवित्र, ऐसा होलियस्ट कोई न बना है न बन सकता है, अपना भविश्य स्वरूप सामने लाओ, सब के सामने अपना भविश्य रूप आया, या पता ही नहीं कि बनूँगा या नहीं बनूँगा, क्या प्रकृती भी पवित्र पावन, सुख दाई, निश्चे की कलम से अपना भविश्य चित्र सामने ला सकते हैं, निश्चे है ना, टीचर्स को निश्चे हैं, अच्छा एक सेकेंड में अपना भविश्य चित्र सामने ला सकते हो, चलो कृष्ण नहीं बनेंगे, लेकिन साथी नहीं तो बनेंगे ना, कितना प्यारा लगता है, आर्टिस्ट बनना आता है या नहीं आता है, बस सामने देखो, अभी साधारन हूँ, कल ड्रामा का कल, यह कल नहीं जो कल आएगा, अभी साधारन हूँ, कल यह पवित्र शरीर्धारी बनना ही है, पांडव क्या समझ से रो, नहीं है न, पक्का है, जब राज योगी हैं, तो राज्य अधिकारी बनना ही है, बाप ददा कई बार याद दिलाते हैं, कि बाप आपके लिए सोगात लाए हैं, तो सोगात क्या लाए हैं? सुनहरी दुनिया, सतो प्रधान दुनिया की सोगात लाए हैं, तो निश्चे हैं, निश्चे की निशानी है रूहानी नशा जितना अपने राज्ये के समीप आ रहे हो घर के भी समीप आ रहे हो और अपने राज्ये के भी समीप आ रहे हो तो बार बार अपने स्वीट होम और अपने स्वीट राज्ये की स्मृति स्पष्ट आनी ही चाहिए यह समीप आने की निशानी है अपना घर अपना राज्य ऐसे ही स्पष्ट स्मृति में आए तीसरे नित्र दवारा स्पष्ट दिखाई दे अनुभव हो आज यह है कली यह है कितने बार पार्ट पूरा कर अपने घर और अपने राज्य में गए हो याद आता है ना और अब फिर से जाना है बाप ददा ने सभी की वर्तमान समय की रिजल्ट देखी चाहे डबल फोरिनर्स, चाहे भारतवासी सभी बच्चों की रिजल्ट में देखा कि वर्तमान समय अलबेलेपन के बहुत नए-नए प्रकार बच्चों में है अनेक प्रकार का अलबेलापन है, मन ही मन में सोच लेते हैं, सब चलता है, आजकल का सब बातों में यह विशे स्लोगन है, सब चलता है, यह अलबेलापन है, साथ में थोड़ा थोड़ा भिनभिन प्रकार का पुरुशार्थ वस्वपरिवर्तन में अलबेलेपन के साथ कुछ परसंट में आलस से भी हैं, हो जाएगा, कर ही लेंगे, बाप ददा ने नए नए प्रकार की अलबेलेपन की बातें देखी हैं, इसलिए अपना सच्चा, सच्ची दिल से, अलबेले रूप से नहीं, अकाउंट जरूर रखो, तो बाप ददा आज रिजल्ट सुना रहे हैं, स कि सभी बच्चे ब्रह्मा बाप के साथ साथ अपने घर में चलें, पीछे पीछे नहीं आवें, साथी बनके चलें, तो समान तो बनना पड़े न, बिना समान तके साथी बनके नहीं चल सकेंगे, और फिर अपने राज्ये का पहला जन्म, पहला जन्म तो पहला ही होगा न, अगर दूसरे तीसरे जनम में आ भी गए, अच्छा राजा भी बन गए, लेकिन कहेंगे तो दूसरा तीसरा ना, साथ चले और ब्रह्मा बाप के साथ पहले जनम के अधिकारी बने, यह है नमबर वन पास्विद ओनर वाले, तो पास्विद ओनर बनना है या पास्मक्स वाले भी ठीक हैं, कभी भी यह नहीं सोचना कि जो हम कर रहे हैं, जो हो रहा है, वे बाप दादा नहीं देखते हैं, इसमें कभी अलबेले नहीं होना, अगर कोई भी बच्चा अपने दिल का चार्ट पूछे, तो बाप दादा बता सकते हैं, लेकिन अभी बताना नहीं है, तो बाप दादा को बहुत तरस पढ़ता है हैं कौन और करते क्या हैं लेकिन जैसे ब्रह्मा बाप कहते थे ना याद है क्या कहते थे गुड जाने गुड की गोत्री जाने शिव बाबा जाने और ब्रह्मा बाबा जाने क्योंकि बाप दादा को तरस बहुत पढ़ता है लेकि गिन ऐसे बच्चे बाप ददा के रहम के संकल्प को तच नहीं कर सकते, कैच नहीं कर सकते। इसलिए बाप ददा ने कहा बिन बिन प्रकार का रोयल अलबेलापन बाप देखते रहते हैं। आज बाप ददा कहे ही देते हैं कि तरस बहुत पढ़ता है। कई बच्चे ऐसे समझ से हैं कि सत्यू में तो बता ही नहीं पढ़ेगा, कौन क्या था, अभी तो मौज मना लो, अभी जो कुछ करना है कर लो, कोई रोकने वाला नहीं, कोई देखने वाला नहीं। लेकिन यह ग करना है, पांडव समझा कि नहीं समझा, चल जाएगा, चलेगा नहीं, क्योंकि बाप ददा के पास हर एक की हर दिन की रिपोर्ट आती है, बाप ददा आपस में भी रूह रिहान करती हैं, तो बाप ददा सभी बच्चों को फिर से इशारा दे रहे हैं कि समय सब प्रकार से अती में जा रहा है, माया भी अपना अती का पार्ट बजा रही है, प्रकृती भी अपना अती का पार्ट बजा रही है, ऐसे समय पर ब्राह्मन बच्चों का अपने तरफ अटेंशन भी अती अर्थात मन वचन कर्म में अती में चाहिए, साधारन पुरुशार्थ नहीं, व प्यार से सेवा के लिए एवरेडी हैं लेकिन अभी सेवा में एडिशन करो वानी के साथ साथ मन्सा अपनी आत्मा को विशेश कोई न कोई प्राप्ति के स्वरूप में सित कर वानी से सेवा करो मानो भाषन कर रहे हो, तो वाणी से तो भाषन अच्छा करते ही हो, लेकिन उस समय अपने आत्मिक सिती में विशेस चाहे शक्ती की, चाहे शांती की, चाहे परमात्म प्यार की, कोई न कोई विशेस अनुभूती की सिती में सित कर मनसा दवारा आत्मिक सिती का प्रभाव वा वानी से साथ साथ संदेश दो, वानी दवारा संदेश दो, मन सा आत्मिक सिती दवारा अनुभूती कराओ। बोला, बहुत अच्छा, बहुत अच्छी बातें सुनाई, ऐसे ही आपके आत्म स्वरूप की अनुभूती का भी वर्णन करें, मनुष्य आत्माओं को वाइब्रेशन पहुचे, वायूमंडल बने, जब साइन्स के साधन ठंडा वातावरन कर सकते हैं, सब को महसूस होता है, बहुत ठंडाई अच्छी आ रही है, गर्म वायूमंडल अनुभू करा सकते हैं, साइन्स सर्दी में गर्मी का अनुभू करा सकती है, गर्मी में सर्दी का अनुभू करा सकती है, तो आपकी साइन्स क्या प्रेम स्वरूप, सुख स्वरूप, शान्त स्वरूप अनुभव नहीं करा सकती। यह रिसर्च करो। सिर्फ अच्छा-च्छा किया लेकिन अच्छे बन जाएं। तब समाप्ती के समय को समाप्त कर अपना राज्य लाएंगे। क्यों आपको अपना राज्य याद नहीं आता, संगम युग स्रेश्ठ है, वह ठीक है, हीरे तुल्य है, लेकिन हे रहम दिल, विश्व कल्यानी बच्चे, अपने दुखी अशांत भाई बहनों पर रहम नहीं आता, उमंग नहीं आता, दुख में संसार को सुख में बना दे, यह उमंग नहीं आता, दुख देखना चाहते, दूसरों का दुख देख कर भी रहम नहीं आता, आपके भाई हैं, आपकी बहने हैं, तो दुख देखना अच्छा लगता है, अपना दयालू, कृपालू स्वरूप, इमर्ज करो, सिर्फ सेवा में नहीं लग जाओ, यह प् प्रोग्रेम किया, चलो वर्ष पूरा हुआ, अभी मर्सिफुल बनो, चाहे दृष्टी से, चाहे अनुभूती से, चाहे आत्मिक सिती के प्रभाव से, मर्सिफुल बनो, रहम दिल बनो, अच्छा, बाप ददा ने एक बात और भी देखी है, सुनाना अच्छा नहीं लग दूसरों की बातें वर्णन करना, और देखतें भी वियर्थ बातें हैं, विशेस्सा एक दो की वर्णन करना, वह कम हैं, हर एक की विशेस्सा देखना, विशेस्सा वर्णन करना, उनकी विशेस्सा दवारा, उनको उमंग उत्साह दिलाना, यह कम हैं, लेकिन वियर्थ बा जिन बातों को बाप ददा कहते हैं छोड़ दो अपनी तो छोड़ने की कोशिश करते लेकिन दूसरे की देखने की भी आदत है उसमें टाइम बहुत जाता है बाप ददा एक विशे श्रीमत दे रहे हैं है कॉमन बात लेकिन टाइम बहुत वेस्ट जाता है बोल में निर्मान बनो बोल में निर्मानता कम नहीं होनी चाहिए भले साधारन शब्द बोलते हैं समझ से हैं इसमें तो बोलना ही पड़ेगा ना लेकिन निर्मानता के बज़ाए अगर कोई अथोरिटी से निर्मान बोल नहीं बोलते तो थोड़ा कारे का सीट का 5% अभिमान दिखाई देता ह निर्मान्ता ब्राह्मनों के जीवन का विशेश रिंगार है निर्मान्ता मन में, वानी में, बोल में, संबंद संपर्क में हो ऐसे नहीं तीन बातों में तो मैं निर्मान हूँ, एक में कम हूँ तो क्या हुआ लेकिन वह एक कमी, पास्विद ओनर होने नहीं देगी निर्मानता ही महानता है जुकना नहीं है जुकाना है कई बच्चे हसी में ऐसे कह देते हैं क्या मुझे ही जुकना है यह भी तो जुके लेकिन यह जुकना नहीं है वासों में परमात्म को भी अपने उपर जुकाना है आत्म की तो बात ही छोड़ो निर्मान्ता निरहंकारी स्वते ही बना देती है निरहंकारी बनने का पुरुशार्थ करना नहीं पड़ता है निर्मान्ता हर एक के मन में आपके लिए प्यार का सान बना देती है निर्मान्ता हर एक के मन से आपके प्रती दुआएं निकालेंगी बहुत दुआएं मिलेंगी दुआएं पुरुशार्थ में लिफ्ट से भी रॉकिट बन जाएंगी निर्मानता ऐसी चीज है कैसा भी कोई होगा चाहे बिजी हो, चाहे कठोर दिलवाला हो, चाहे क्रोधी हो लेकिन निर्मानता आपको सर्वदवरा सही योग दिलाने के निमित बन जाएगी निर्मान हर एक के संसकार से स्विम को चला सकता है रियल गोल्ड होने के कारण स्विम को मोल्ड करने की विशेश सा होती है तो बाप ददा ने देखा है कि बोल चाल में भी, संबंद संपर्क में भी, सेवा में भी एक दो के साथ निर्मान स्वभाव विजे प्राप्त करा देता है इसलिए इस वर्ष में विशेस बाप ददा इस वर्ष को निर्मान, निर्मल वर्ष का नाम दे रहे है वर्ष मनाएंगे न? बाप डदा हर बच्चे को इस वर्ष में वियर्थ से मुक्त देखना चाहते हैं मुक्त वर्ष मनाओ, जो भी कमी हो उस कमी को मुक्ती दो क्योंकि जब तक मुक्ती नहीं दी है न? तो मुक्ती धाम में बाप के साथ नहीं चल सकेंगे तो मुक्ती देंगे, मुक्ती वर्ष मनाएंगे, जो मनाएगा, वह ऐसे हाथ करें, मनाएंगे, एक दो को देख लिया ना, मनाएंगे ना, अच्छा है. अगर मुक्ती वर्ष मनाया तो बाप ददा जोहरातों से जड़ी हुई थालियों में बहुत बहुत मुबारक ग्रीटिंग्स बधाईयां देंगे अच्छा है अपने को भी मुक्त करो अपने भाई बहनों को भी दुख से दूर करो विचारों के मन से यह तो खुशी का आवाज निकले हमारा बाप आ गया ठीक है अच्छा चारों और के सर्व होलियस्ट आत्माओं को सदा निर्मान बन निर्मान करने वाले बाप ददा के समीप आत्माओं को सदा अपने पुरुशार्थ की विधी को फास्ट तिवर कर संपन बनने वाले सनेही आत्माओं को सदा अपने बचत का खाता बढ़ाने वाले तिवर पुरुशार्थी तिवर बुद्धी वाले बच्चों को विशाल बुद्धी की मुबारक याद प्यार के साथ सभी बच्चों को नमस्ते। रुहानी बच्चों की रुहानी बाप दादा को नमस्ते नमस्ते गुड मॉर्णिंग। वर्दान एक बल एक भरोसे के आधार पर माया को सरेंडर कराने वले शक्तिशाली आत्मा भव। एक बल एक भरोसा अर्थात सदा शक्तिशाली जहां एक बल एक भरोसा है वहां कोई हिला नहीं सकता। उनकी आगे माया मुर्चित हो जाती है, सरेंडर हो जाती है। माया सरेंडर हो गई, तो सदाव विजई हैं ही, तो यही नशा रहे कि विजए हमारा जनमसिद्ध अधिकार है, यह अधिकार कोई छीन नहीं सकता। दिल में यह स्मृती इमर्ज रहे कि हम ही कल्प कल्प की शक्तियां और पंडव विजई बने थे, हैं और फिर बनेंगे। स्लोगन नई दुनिया की स्मृती से सर्व गुणों का अहवान करो और तिवर गती से आगे बढ़ो। नई दुनिया की स्मृती से सर्व गुणों का अहवान करो और तिवर गती से आगे बढ़ो। अच्छा, ओम शान्ती, सदा और स्वते ओटोमेटिकली सेवा होती रहे, कुछ भी मेहनत ना करनी पड़े। इसके लिए बाबा ने एक सहज यूकती बताई है, आईए वो सुनते हैं आज के अव्यक्त ग्यानमोती में। कि अव्यक्त ग्यानमोती बताई हैं यूकती इसके अवानरे में। यूकते लिएा इसके लिएवान से आगे पांदाएंगा यूकत इसके अव्यक्त बताई हैं धूकतte अभी में।